Ranjana ki rasoi gharelu nuskhe channel में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बना रहे हैं लौकी और मूंग दाल की सब्ज़ी, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और तो यहाँ पर हमने कढ़ाई रखी है और इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ा सा सरसों का तेल। तो सरसों का तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे जीरा। तो जीरा को अच्छे से तड़कने देंगे। तो अब हम इसमें डाल देंगे मेथी दाना। तो इस सब्ज़ी में मेथी दाना ज़रूर डालें, तभी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्ट टेस्ट आता है। तो लौकी की सब्ज़ी में मेथी दाना ज़रूर डालें, इससे सब्ज़ी का टेस्ट बढ़ जाता है। तो आप चाहे तो हर सब्ज़ी में मेथी दाना डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने डाल दी है कटी हुई प्याज। तो प्याज को अच्छे से हम भून लेंगे। तो प्याज को अच्छे से हल्का सा ब्राउन होने देंगे। तो यहाँ पर प्याज हमारी हल्की सी ब्राउन हो चुकी है। आप चाहे तो इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं। और मैंने इसमें डाल दी है हरी मिर्च। और इसको हम पाँच मिनट तक चला लेंगे। और इसको हम धीमी आंच पर ही चलाएँगे। तो कई बार क्या होता है, प्याज जल जाती है तो सब्ज़ी बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनती। और अब हमने इस पर डाल दिए हैं दो कटे हुए टमाटर। तो मैंने दो टमाटर काट लिए थे तो मैं इस काट कर ही सब्ज़ी में डालती हूँ। और इसमें क्या करना है, आप चाहे तो पेस्ट बनाकर भी डाल सकती हैं और इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। तो मैं इस तरह से काट कर ही हर सब्ज़ी में डालती हूँ, इससे टमाटर बहुत जल्दी गल जाते हैं। और इसमें हमने डाल दिया है हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला। और इसको हम पाँच मिनट तक अच्छे से हम इसको भून लेंगे। तो यहाँ पर हमारे जो टमाटर है वो भी अच्छे से पक चुके हैं और मूंग दाल और लौकी की सब्ज़ी एक बार ज़रूर बना कर देखें, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसको हम थोड़ा सा और भून लेंगे और इसमें मैं थोड़ा सा और पानी भी डाल दूँगी। तो थोड़ी सब्ज़ी जो है रसेदार हो जाएगी।
तो अगर आप इस तरह बनाओगे तभी ये सब्ज़ी अच्छी लगती है, ज़्यादा सूखी सब्ज़ी भी नहीं अच्छी लगती। तो थोड़ा तरी वाली सब्ज़ी बनाएँ। तो जो ग्रेवी है हमारी अच्छे से पक, हमने इसे पका लिया है। और उसके बाद हमने जो मूंग की दाल थी तो मूंग की दाल को मैंने अच्छे से धो लिया था और धो के हमने क्या करा था, इसको एक घंटे पहले हमने मूंग की दाल को भिगो कर रख दिया था। उससे क्या होगा कि हमारी जो दाल है वो एकदम से गल जाएगी। तो मूंग की दाल तो वैसे भी जल्दी गल जाती है, लेकिन अगर आप भिगोगे तो ये जल्दी बन जाती है और इसमें कुछ ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। तो आप इस तरह भी इस रेसिपी को बना सकते हैं। और अब हम डाल देंगे लौकी और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और मेरी वीडियो को वॉच कीजिए। और यहाँ पर मैंने इसको हम सब्जी को 10 मिनट तक ढकने के लिए रख देंगे, ढक कर के रख देंगे। और तो अब हम चेक करके देखते हैं। तो यहाँ पर जो हमारी सब्जी है बन चुकी है और बहुत ही बढ़िया बनी है और बहुत जल्दी ये सब्ज़ी बन जाती है। और अगर आप कुकर, प्रेशर कुकर में तो ये सब्ज़ी बहुत ही जल्दी बन जाती है, लेकिन मैंने कढ़ाई में बनाई है तो कढ़ाई में इसका स्वाद कुछ ज़्यादा ही अच्छा आता है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा डाला है मलाई, और मलाई डालने से तो सब्ज़ी का स्वाद और भी बढ़ जाता है। तो आप जब भी लौकी की सब्ज़ी बनाएं या तोरी की सब्ज़ी बनाएं तो मलाई या दूध ज़रूर डालें, तभी उसका टेस्ट बढ़ जाता है। तो देख सकते हैं इसका कलर भी और खाने में कितनी बढ़िया बनी है। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।
आज हमने बनाई है चटपटी मूंग दाल और लौकी की टेस्टी सब्जी।
तो मिलते हैं अगली वीडियो में।